स्टूडेंट, आज मैं आपका Class 9th का chapter number 1 number system start करने जा रहा हूँ। क्योंकि इस चैप्टर का नाम Number System है, इसलिए हमें कुछ नंबर्स की जानकारी होनी चाहिए। चलिए पहले उन नंबर्स को जान लेते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इंटीजर्स क्या होते हैं। इंटीजर्स, जिन्हें हम हिंदी में कहते हैं पूर्णांक। इंटीजर्स को जानने के लिए आपको नंबर लाइन को समझना होगा। नंबर लाइन में मैंने बीच में ले लिया ज़ीरो। अब ज़ीरो के इधर की साइड, मतलब ज़ीरो के आर एच एस साइड में, राइट हैंड साइड पे जितने भी नंबर होंगे वो धनात्मक होंगे, वो पॉजिटिव होंगे। चार, पाँच, छः, सात, और ये नंबर ऐसे ही आगे तक बढ़ते रहेंगे। और ज़ीरो के इधर की साइड में, एल एच एस साइड में, लेफ्ट हैंड साइड पर जितने भी नंबर होंगे वो ऋणात्मक होंगे। Minus two, minus three, minus four, minus five, और ये कंटिन्यू आगे तक ऐसे ही बढ़ते रहेंगे। जो नंबर लाइन पर आर एच एस साइड में, ज़ीरो के आर एच एस साइड में जो नंबर होते हैं उन्हें हम धनात्मक पूर्णांक कहते हैं, धनात्मक पूर्णांक, और इंग्लिश में कहा जाता है इन्हें पॉजिटिव इंटीजर्स, पॉजिटिव इंटीजर्स। और जो नंबर लाइन पर ज़ीरो के इधर की साइड में, ज़ीरो के एल एच एस साइड में, लेफ्ट हैंड साइड पर जितने भी नंबर होंगे उन्हें ऋणात्मक पूर्णांक कहा जाएगा, ऋणात्मक पूर्णांक, और इंग्लिश में कहा जाता है इन्हें negative integers, negative integers. Number line में जैसे जैसे आप इस साइड में बढ़ते जाते हैं तो नंबर लगातार छोटा होता जाता है। जैसे सेवन, सेवन से छोटा सिक्स है, फिर फाइव है, फाइव से छोटा फोर, फोर से छोटा थ्री, थ्री से टू, वन, और वन से छोटा ज़ीरो, और ज़ीरो से छोटा माइनस वन, माइनस वन से छोटा माइनस टू, माइनस टू से छोटा माइनस थ्री। तो जैसे जैसे लगातार हम नंबर लाइन में इधर की साइड में बढ़ते जाएंगे, नंबर लगातार छोटे होते जाएंगे। तो माइनस का नंबर जितना बड़ा होता जाएगा वो उतना ही छोटा होगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ कि माइनस वन और माइनस फाइव में कौन सा बड़ा है, तो आप माइनस वन को बड़ा बताएंगे और माइनस फाइव माइनस वन से छोटा होगा। अगला नंबर हमें पढ़ना होगा Natural number.
Natural number. Natural number को हम हिंदी में कहते हैं प्राकृत संख्याएं। प्राकृत संख्याएं। प्राकृत संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो वन से स्टार्ट होती हैं, जो एक से स्टार्ट होंगी। One two three four five six seven eight nine, और ये ऐसे ही आगे तक इन्फिनिटी तक बढ़ती चली जाएंगी। जो वन से स्टार्ट होंगे, जितने भी नंबर वन से स्टार्ट होते हैं जो नंबर, वो Natural number होते हैं। थर्ड आपको पता होना चाहिए Whole number क्या होते हैं। Whole numbers, Whole numbers को हम हिंदी में कहते हैं पूर्ण संख्याएं। पूर्ण संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो ज़ीरो से स्टार्ट होती हैं। Zero one two three four five six seven, और ये नंबर ऐसे ही आगे तक बढ़ते रहेंगे। जो भी नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होंगे, ज़ीरो वन टू थ्री होंगे, उन्हें हम Whole number बोलेंगे। और Whole number के अंदर आपको, आपको इन दोनों नंबर में एक बात ध्यान रखनी होगी कि Whole number के अंदर सारे Natural number आ जाते हैं। देखो आप देख रहे हो कि Natural number वन से स्टार्ट होते हैं और Whole number में ज़ीरो के बाद वन से one two three four five ये सारे Natural number हैं। तो Whole number के अंदर सारे Natural number आ जाते हैं, लेकिन Natural number में Whole number नहीं आते क्योंकि Natural number में ज़ीरो नहीं आ पाता। तो आप ऐसे भी कह सकते हैं ज़ीरो प्लस Natural number, अगर हम ज़ीरो में Natural number को जोड़ दें तो वो Whole number बन जाएगा। अगर हम ज़ीरो में Natural number को जोड़ देते हैं तो वो Whole number बन जाएंगे। फोर्थ आपको ध्यान रखना होगा, चौथा आपको ध्यान रखना होगा prime number क्या होते हैं। Prime numbers, prime numbers को हम हिंदी में कहते हैं अभाज्य संख्याएं। अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जिसके केवल दो ही फैक्टर होते हैं। एक तो वो एक के पहाड़े से कटेगा और एक अपने खुद के पहाड़े से कटेगा। जैसे सबसे पहला हमारा prime number होता है टू। टू के दो फैक्टर होंगे, एक ये एक के पहाड़े से कटेगा और एक अपने ही पहाड़े से कटेगा। उसके बाद में आता है prime number थ्री, ये वन, ये वन के टेबल से कटेगा और अपने ही टेबल से कटेगा। फिर फाइव, फिर सेवन, फिर एट नहीं है क्योंकि एट वन के टेबल से भी कटता है, एट खुद के टेबल से भी कटता है, एट फोर के टेबल से भी कटता है, तो एट हमारा prime number नहीं होगा। नाइन भी नहीं होगा क्योंकि नाइन थ्री के टेबल से, वन के टेबल से और अपने टेबल से कटता है, इसके एक से ज़्यादा फैक्टर हैं। टेन भी नहीं होगा, इलेवन है, थर्टीन है, फिर हमारा सेवनटीन है, ये सारे हमारे prime number होते हैं, क्योंकि ये अपने ही टेबल से और एक के पहाड़े से ही करते हैं, इनके केवल दो ही फैक्टर हैं और जिनके, जिन नंबर से केवल दो ही फैक्टर होते हैं वो सारे हमारे prime number कहलाते हैं। फिफ्थ है आपका Composite numbers. Composite numbers को हम हिंदी में कहते हैं संयुक्त संख्याएं। संयुक्त संख्याएं। संयुक्त संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो अपने ही टेबल से डिवाइड हो जाएं और किसी अन्य टेबल से भी डिवाइड हो जाएं। जैसे हमारी जो, हमारा जो पहला Composite number है वो है फोर, क्योंकि वन ना तो प्राइम होता है और वन ना ही जो है कोई Composite number होता है। टू हमारा prime number होता है, थ्री हमारा prime number है और फोर जो है हमारा Composite number है, क्योंकि ये इसके दो से ज़्यादा फैक्टर हैं। इसका एक तो ये एक के पहाड़े से कट जाएगा, ये दो के पहाड़े से कट जाएगा, ये खुद अपने पहाड़े से चार के पहाड़े से कट जाएगा, तो इसके दो से ज़्यादा फैक्टर हो गए। तो ऐसे नंबर जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर होते हैं, जो दो के दो से ज़्यादा पहाड़े से कट जाएं, उन्हें हम Composite number संयुक्त संख्याएं कहते हैं। तो पहला हमारा फोर हो गया, फाइव नहीं होगा, सिक्स होगा, सेवन नहीं होगा, एट होगा, नाइन होगा, टेन होगा, ट्वेल्व होगा, फोर्टीन होगा। तो ये सारे हमारे Composite numbers हैं जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर हैं। उसके बाद में आता है स्टूडेंट्स सिक्स्थ। सिक्स्थ आपको पता होना चाहिए odd numbers. Odd numbers क्या होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। odd number को हम हिंदी में कहते हैं विषम संख्याएं। विषम संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो दो के पहाड़े से भाग नहीं जाती हैं, जो दो के पहाड़े से डिवाइड नहीं होती हैं। जैसे वन, थ्री, फाइव, एक एक नंबर छोड़ छोड़ के सेवन, नाइन, इलेवन, फिर एक नंबर छोड़ के थर्टीन, फिर एक नंबर छोड़ के फिफ्टीन। तो ये सभी हमारे odd numbers होते हैं। सेवन, आपको पता होना चाहिए कि even numbers क्या होते हैं। Even numbers जिन्हें हम हिंदी में कहते हैं सम संख्याएं। सम संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो दो के पहाड़े से पूरी पूरी डिवाइड हो जाती हैं। जैसे पहला हमारा even number होता है दो, उसके बाद में इसमें एक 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 छोड़ छोड़ के जो नंबर आते जाएंगे, दो के बाद में चार, चार के बाद में एक नंबर छोड़ के छः, फिर एक नंबर छोड़ के सेवन, एट, फिर एक नंबर छोड़ के नाइन, टेन, फिर एक नंबर छोड़ के ट्वेल्व। ये सारे दो के पहाड़े से डिवाइड हो जाते हैं और जो दो के टेबल से डिवाइड हो जाएं वो हमारे कहलाते हैं even numbers.
अब जो आपको मैं एट्थ नंबर पे जो नंबर बताने जा रहा हूँ वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है इस एक्सरसाइज के लिए, इस चैप्टर के लिए, जो Number System चैप्टर है इस चैप्टर के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसे हम बोलते हैं rational numbers. Rational numbers students, इनको, इस नंबर को थोड़ा ध्यान से समझना आप। Rational number जिन्हें हम बोलते हैं परिमेय संख्याएं, परिमेय संख्याएं। तो परिमेय संख्याएं क्या होती हैं? परिमेय संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जिन्हें हम p अपॉन में q की फॉर्म में लिख सकते हैं, मतलब जिसे हम फ्रैक्शन में लिख सकते हैं, p अपॉन में q की फॉर्म में लिख सकते हैं, जहां पर वेयर, जहां पर q not equal to zero, जहां पर आपका q जो है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए। आपको पता होगा कि जो ऊपर वाला नंबर होता है उसे हम न्यूमरेटर अंश कहते हैं और जो नीचे वाला नंबर होता है उसे डिनोमिनेटर, उसे हर कहते हैं। तो हमारा जो हर है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अगर हर ज़ीरो हो जाता है तो हमारा वो परिमेय संख्या नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे लिखूँ टू अपॉन में थ्री, तो टू अपॉन में थ्री हमारी एक परिमेय संख्या है, क्योंकि ये हमारा जो न्यूमरेटर है वो टू है और जो डिनोमिनेटर है वो थ्री है, यानी कि इसे हम p अपॉन में q की फॉर्म में लिख रहे हैं जहाँ पर q ज़ीरो नहीं है। फिर मैं अगर यहाँ पे लिखूँ थ्री, तो थ्री भी हमारा एक परिमेय संख्या है, क्योंकि यहाँ पे p अपॉन में q की फॉर्म में, तो p तो है लेकिन q नहीं है, तो q हम नीचे अपने आप से वन लगा सकते हैं। अब ये बन चुका है p अपॉन में q की फॉर्म में, जहाँ पर नीचे वाला जो नंबर है, जो डिनोमिनेटर है, वो ज़ीरो नहीं है, इसलिए ये भी हमारी एक परिमेय संख्या है। उसके बाद में अगर मैं यहाँ पर लिखूँ फाइव अपॉन में टू, तो ये भी हमारी एक परिमेय संख्या है। और इसी तरीके से अगर मैं और लिखूँ फोर अपॉन में थ्री, तो ये भी हमारी एक परिमेय संख्या है। लेकिन अगर मैं ये लिखूँ टू अपॉन में ज़ीरो, तो ये हमारी परिमेय संख्या नहीं है, क्योंकि नीचे जो डिनोमिनेटर है यानी कि p तो हमारा टू है लेकिन q हमारा ज़ीरो हो चुका है, ऊपर वाला p है नीचे वाला q है, तो q हमारा ज़ीरो हो गया, तो ये हमारा Rational number यानी कि परिमेय संख्या नहीं है। और अगर मैं लिखूं ज़ीरो, तो क्या ज़ीरो एक परिमेय संख्या है? तो इसका आंसर होगा हाँ, ज़ीरो एक परिमेय संख्या है, क्योंकि इसके नीचे मैं वन लगा सकता हूँ। अब देखो ये p अपॉन में q की फॉर्म में बन गया, क्योंकि q ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अगर p ज़ीरो है तो कोई मैटर नहीं है, लेकिन हमारा जो q है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अगर q ज़ीरो हो जाता है तो परिमेय संख्या नहीं होगी, लेकिन p अगर ज़ीरो हो जाए तो परिमेय संख्या होगी। तो ये एक परिमेय संख्या है, तो ज़ीरो एक परिमेय संख्या है।
उसके बाद में आपको ये तो पहली बात है जो आपको ध्यान में रखनी है। दूसरी बात और है जो आपको ध्यान में रखनी होगी, कोई भी ऐसा नंबर जो अंडर रूट से बाहर निकल पाए, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा फोर, तो फोर अंडर रूट से बाहर निकल सकता है क्योंकि इसका कंप्लीट स्क्वायर रूट होता है टू, तो ये बाहर निकल गया, इसके नीचे मैं वन लगा ही सकता हूँ, तो ये हमारा देखो पी अपॉन में क्यू की फॉर्म में आ गया, तो ये भी हमारी एक परिमेय संख्या है। इसके बाद में अगर मैं लिखूँ रूट नाइन, तो ये भी रूट से बाहर निकल सकता है, थ्री बन जाएगा क्योंकि नाइन का स्क्वायर रूट होता है थ्री। अगर मैं लिखूँ रूट सिक्सटीन तो ये भी बाहर निकल जाएगा, रूट सिक्सटीन का जो कंप्लीट स्क्वायर होता है होता है फोर, और इसके नीचे वन तो हम लगा ही सकते हैं क्योंकि नीचे वन लगाने से कोई भी दिक्कत नहीं आती है, नीचे हम वन लगा सकते हैं, ऊपर वन नहीं लगा सकते हैं हम। तो देखो ये हमारा पी अपॉन में क्यू की फॉर्म में आ गया, तो ये हमारा बन गया Rational number. उसके बाद मैं आपको तीसरा एक और एक चीज़ और बताऊंगा मैं आपको, ये बात और आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि जो Rational number होते हैं वो अगर वो पॉइंट में है, अगर Rational number पॉइंट में है तो पॉइंट में आपको एक बात ध्यान रखनी पड़ेगी, पॉइंट में अगर वो टर्मिनेटिंग है यानी कि वो कट जाते हैं तब तो वो पूरे पूरे Rational number हैं ही। जैसे कोई नंबर हम जब डिवाइड करते हैं तो पूरा पूरा कट जाता है, जैसे आ गया ज़ीरो पॉइंट थ्री, जैसे आ गया ज़ीरो पॉइंट थ्री, तो ज़ीरो पॉइंट थ्री जो है वो हमारा एक Rational number है। और अगर ऐसे आ जाए zero point three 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 three, यानी कि ये नॉन टर्मिनेटिंग है, ये कट नहीं रहा, ये लगातार आगे बढ़ता जा रहा है, तो अगर लगातार नंबर आगे बढ़ता जाए लेकिन वो रिपीट होता जाए तो वो भी एक परिमेय संख्या ही होती है। ये नॉन टर्मिनेटिंग है लेकिन ये रिपीटिंग है, और जो टर्मिनेटिंग है वो तो हमारा Rational number हो गई, लेकिन जो नॉन टर्मिनेटिंग है, जो कट नहीं रहा है पूरा पूरा लेकिन वो रिपीट हो रहा है, तो वो हमारा Rational number होगा। तो आगे आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आगे आपको नाइन्थ, नाइन्थ नंबर पे आता है हमारा Irrational number, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, Irrational number. Irrational number को हम हिंदी में कहते हैं अपरिमेय संख्याएं, अपरिमेय संख्याएं। अपरिमेय संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो कि परिमेय संख्याएं नहीं हैं। इसका मतलब है कि जो जिसे हम p अपॉन में q की फॉर्म में ना लिख पाएँ, जो अंडर रूट से बाहर ना निकल पाए, जो हमारा नॉन टर्मिनेटिंग हो और रिपीटिंग ना हो, वो रिपीट हो रहा हो बार बार, तो ये सारे हमारे होते हैं Irrational number. तो पहला तो हमें ये ध्यान में रखना है कि जो p अपॉन में q की फॉर्म में ना लिख पाए हम, p अपॉन में q की फॉर्म में हम नहीं लिख पा रहे हैं इसे, नहीं लिख पा रहे हैं। फिर जो हमारा अंडर रूट से बाहर ना निकल पाता हो नंबर, जैसे हमारा under root three, under root two, under root five, under root seven, under root six, तो ये सारे हमारे अपरिमेय संख्याएं हैं, क्योंकि ये अंडर रूट से बाहर नहीं निकल पाएंगी, इनका कंप्लीट स्क्वायर नहीं होता है। तो एक बात तो ये मैंने आपको बताई, दूसरी बात अपरिमेय संख्याओं की ये बताई, और तीसरी बात मैं आपको एक बार एक बात और बताना चाहता हूँ, इस पर भी थोड़ा सा आप ध्यान देना। पाई, देखो पाई की जो वैल्यू होती है वो ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन होती है, लेकिन पाई एक Irrational number है। पाई को देखो, पाई की जो वैल्यू है ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन है, इसे हम पी अपॉन में क्यू की फॉर्म में लिख पा रहे हैं। तो बहुत बच्चे बोलते हैं भैया ये तो हम पी की पी अपॉन में क्यू की फॉर्म में लिख दे रहे हैं, तो ये हमारे ये हमारे ये हमारा Irrational number क्यों होगा? तो इसका आंसर होता है कि बेटा ये जो बाईस अपॉन में सात है ये इसकी एक एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, ये तो सिर्फ बस मैथ्स में सॉल्व करने के लिए एक इमेजिनेशन वाला नंबर ले लिया गया है, ये इसकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती है। बाकी मैं पाई के ऊपर एक और अपने नेक्स्ट वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। पाई की कहानी जो है बहुत लंबी है, इसके बारे में मैं पूरा एक कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा। बाकी आपको ये ध्यान में रखना है कि पाई भी एक Irrational number ही होता है। इसके बाद में आपको Irrational number में एक बात और ध्यान रखनी पड़ेगी, फोर्थ, Irrational number वो नंबर भी होते हैं जो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग हो, मतलब वो कट भी नहीं रहे हैं और वो बार बार रिपीट भी नहीं हो रहे हैं, बार बार अलग अलग नंबर आ रहे हैं। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन जैसे zero zero one, zero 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 one, zero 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 one. तो स्टूडेंट्स आपको दिख रहा होगा कि ये नंबर नॉन टर्मिनेटिंग भी है और नॉन रिपीटिंग भी है, रिपीट नहीं कर रहा, बार बार अलग आ रहा है, तो ऐसे नंबर भी हमारे Irrational number ही होंगे। Real number, real numbers, real numbers को हम हिंदी में कहते हैं वास्तविक संख्याएं, वास्तविक संख्याएं। बेटा वास्तविक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो कि Rational number और सारे Irrational number से मिलकर बनते हैं, मतलब जितने भी रैशनल और Irrational number हैं सब Real number ही होते हैं। बाकी बड़ी क्लासेज में हम इमेजिनरी नंबर भी पढ़ेंगे। बड़ी क्लासेज में इलेवेंथ क्लास में हमारा एक चैप्टर आएगा कॉम्प्लेक्स नंबर, तो उसके अंदर हम इमेजिनरी नंबर भी पढ़ेंगे जो Real number नहीं होते हैं। उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा जब मैं इलेवेंथ क्लास का वीडियो बनाऊंगा। अगला आपको ध्यान में रखना है इलेवन, coprime number, coprime numbers, इन्हें हम हिंदी में कहते हैं सह अभाज्य संख्याएं, सह अभाज्य संख्याएं। सह अभाज्य संख्याएं prime numbers का एक ग्रुप होता है। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँ टू, थ्री, फाइव, सेवन, ये सारे prime number हैं क्योंकि इनके दो ही फैक्टर हैं। दो अपने ही टेबल से डिवाइड होगा और एक के टेबल से डिवाइड होगा, तीन अपने ही टेबल से डिवाइड होगा और एक के टेबल से डिवाइड होगा, फाइव अपने ही टेबल से डिवाइड होगा और एक के टेबल से डिवाइड होगा, और सेवन भी अपने ही टेबल से डिवाइड होगा और एक के टेबल से डिवाइड होगा, एक के पाड़े से जाएगा ही। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सारे जो नंबर हैं हमारे, ये prime number हैं और इनके पूरे ग्रुप को हम को prime number कहते हैं। अगर हम दूसरी तरीके से इसे समझने की कोशिश करें तो जैसे अगर मैंने यहाँ पे एक ग्रुप ले लिया टू और थ्री, ये prime number का एक ग्रुप है टू और थ्री, तो इसे हम को prime number बोलेंगे। अब को prime number को समझने के लिए देखो, मैं इसका अगर, अगर फैक्टर निकालूं, टू का फैक्टर निकालूं, टू वन जा टू, थ्री को भी अगर मैं करूं तो थ्री अपने ही टेबल से जाएगा, थ्री वन जा थ्री, तो टू का फैक्टर बन गया, टू का फैक्टर बन गया टू इंटू वन, टू और वन, थ्री का फैक्टर बन गया थ्री, थ्री इंटू वन। तो आपको दिख रहा होगा अगर मैं इसका एच सी एफ निकालता हूँ तो इसका एच सी एफ वो होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। इन दोनों के अंदर जो कॉमन फैक्टर है दोनों में क्या है कॉमन, टू तो कॉमन नहीं है, यहाँ टू है यहाँ थ्री है, लेकिन वन यहाँ पे कॉमन है। तो जिन नंबर्स का एच सी एफ वन आ जाए तो वो नंबर हमारे को prime number होते हैं। तो ये, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको, अ, ये सारी चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी। जब ये च-, ये सारी चीज़ें आप याद कर लेंगे तो हमारा फर्स्ट चैप्टर जो कि है Number System, वो आपसे ईजीली सॉल्व हो जाएगा।